Star Media Haryana देखने वाले सारे दर्शकों Manjeet Bhardwaj करता राम राम। तो दोस्तों आज हम पहुंचे हैं कुरुक्षेत्र में भाई manjeet panchal जी का इंटरव्यू लेने। भाई एक्टर भी है, डायरेक्टर भी है, सारे भाई में गुण आप देखने मिल सका, अपना गाना देखे करो। तो सबसे पहले मंजीत भाई आपका स्वागत है।
राम राम जी <clears throat> सारे भैया ना मेरी तरफ से बहुत बहुत प्यारी नमस्कार। और Star Media Haryana के सभी दर्शकों को एक बार मैं ये कहना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो। भाई बहुत अच्छे अच्छे इंटरव्यू लेता है, तो चैनल ने सब्सक्राइब जरूर कर लियो।
मंजीत भाई सबसे पहला जो अपने दर्शक है आपका गांव तहसील के बारे में जानना चाह रहे हैं कि अब कि उनको पता नहीं होता कि कोई सिंगर कलाकार कहाँ से होता है, तो आप बताना चाहोगे?
भाई मेरा गांव भौ अकबरपुर है। बाकी आजकल मेरी कबड्डी की टीम सुनी होगी आपने <laughs> काफ़ी अच्छी है। तो भौ अकबरपुर मेरा गांव, नरेंद्र बल्हारा जी जिस गांव से थे वहीं से मैं हूँ, और रोहतक में मेरा गांव पड़ता है।
जी। तो आज आपकी जो इस गाने की शूटिंग चल रही है, कौन सा सॉन्ग और उसकी स्टोरी किस हिसाब की रहेगी?
भाई सॉन्ग अपना बड़ा भाई है अजय पांचाल, उसकी डायरेक्शन करने के लिए मैं स्पेशली आज आया हूँ। और गाने का नाम है चांद का टुकड़ा, और आनंद पांचाल भाई ने गाया, और साथ में लेडीज़ सिंगर है उनका शायद मुझे नाम नहीं पता, सॉरी क्या नाम है, बट गाना बहुत अच्छा है और उसका कॉन्सेप्ट रेडी है। और एक औरत को जो शौक़ होता है सजने संवरने का, उन दोनों का टॉपिक यही है कि वो अपने पति को बोलती है मैं ये डालूंगी तो ऐसी लगूंगी और ये करूँगी तो ऐसी लगूंगी, तो उन दोनों का प्यार दिखा रखा है इस सॉन्ग में।
तो भाई आप डांसर भी हो, एक्टर भी हो, डायरेक्शन सब चीज़ कर लेते हो, तो मन में डायरेक्टर डायरेक्टर बनने की कुकर मन में आई?
देखिए स्टार्टिंग में <clears throat> मैं जब स्कूल में पढ़ता था तो उस टाइम मैं शायद सातवीं आठवीं क्लास में था, मैंने एक सॉन्ग लिखा था। उस दौरान सॉन्ग वोंग का शौक़ था भाई, कर लेते थे, फिर नाटक वाटक करने लगे थे स्कूल में। उसके बाद कोई भी सॉन्ग मतलब मैं देखता था या किसी का भी एक्स वाई जेड कोई भी होता था, तो उन्हीं को देख देख के मुझे ऐसा महसूस होता कि मैं जो गाना लिखता हूँ उसकी डायरेक्शन मैं खुद कर सकता हूँ। फिर आहिस्ता आहिस्ता कोई गाना जो मैं लिखता था उसको ऑडियो करवाता था, उसको वीडियो करने की कोशिश करता था। और सही बात बताऊं तो मजबूरी में डायरेक्शन डायरेक्टर बना हूं मैं, क्योंकि अपने हरियाणा में पहले ये चीज़ें नहीं थी भाई, डायरेक्टर वायरेक्टर कोई सिस्टम नहीं होता था, खुद ही शूट करना पड़ता था और खुद ही उसको <clears throat> मोटिवेट, जैसे भी हम गानों को देख देख के मोटिवेट होते थे, उनको देख देख के ऐसे डायरेक्शन करना स्टार्ट किया था। और वो मतलब आप लोगों के सामने आहिस्ता आहिस्ता पब्लिक ने मुझे डायरेक्टर ही बना दिया।
जी। तो भाई आपने डांसिंग की शुरुआत कुकर करी?
डांसिंग का ऐसा है कि मैं जब अपने गांव में, भाई मैंने पहले भी इंटरव्यू में बताया कि गोर चिड़ी गोर चिड़ी होती थी, तो भाई गांव के जो भी बड़े होते थे तो बच्चे को नचाना थोड़ा अच्छा लगता था, नचा देते थे। तो इस तरीके से स्टार्टिंग हो गई। और फिर आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ कि मैं गोविंदा जी को अपना आइडल मानता हूँ। गोविंदा जी को के सॉन्ग देखता था, वो मुझे काफ़ी अच्छे लगते थे, और उनका डांस देख देख के मैं यहाँ तक पहुँचा और उन्हीं को देख के मैं डांस करता था।
भाई डांस की बात अपनी होगी तो हरियाणवी गाने में आने का मौका कुकर मिला, किस तरह आपकी पहले बार मुलाकात हुई कि हाँ मुझे भी हरियाणवी गाने में डांस करना है?
एक्चुअली गाने नहीं, मैंने फ़िल्म की थी स्टार्टिंग में और एल्बम भी थी नरेंद्र बल्हारा जी की थी।
हाँ जी।
और उससे पहले भाई मतलब स्ट्रगल तो पहले होता है, सॉन्ग वोंग तो बाद में आते हैं।
हाँ जी।
तो मैं एक बार मैं अपने मेरे गुरुजी हैं किशन चंद शर्मा जी, जिन्होंने मुझे इस लाइन में ब्रेक दिया था।
जी।
तो मैं पढ़ता था उस टाइम पे, तो जिम वगैरह मारता था, हाइट वाइट पर्सनैलिटी अच्छी थी स्टार्टिंग से ही। तो उम्र कम थी लेकिन शरीर अच्छा था। तो उन्होंने बोला था बेटा तू नाटक वाटक या फिल्म वगैरह में कुछ काम करेगा? तो बस मैं बोला कर लेंगे जी। तो उन्होंने मुझे एक डायलॉग दिया था, तो वो स्टार्टिंग में मैंने बोला था। उसके बाद फिर मैंने वो फिल्म की, उसके बाद दो तीन नाटक वाटक थे वो मैंने की, उसके बाद मेरे सॉन्ग स्टार्ट हुए थे।
जी। तो कौन सी कौन सी फिल्म में भाई अपना काम कर लिया?
फिल्म थी दूध का दूध पानी का पानी, हेलो साली दिल्ली वाली, लगाम और महक और दर्द, ये मैंने स्टार्टिंग में फिल्में की थी। आप उनको उस टाइम फिल्म तो ये लगाम थी, उसके बाद तो वो बाकी हम उस टाइम पे नाटक बोलते बोलते थे भाई, उसको फिल्म ही थी मेरी तरफ से तो। लेकिन दूध का दूध और हेलो साली दिल्ली वाली ये दोनों तीनों फिल्में थी मेरी स्टार्टिंग में। उसके बाद मेरी नरेंद्र बल्हारा जी की एल्बम थी दो दूनी चार, वो हुई थी मेरी पहली एल्बम। उसके बाद तो पता नहीं कितने सॉन्ग किए मैंने।
जी। तो भाई आपको डायलॉग याद है जो आपने शुरुआत में बोलिया था?
हाँ, मेरे से सब जब गुरुजी ने एक डायलॉग दिया था मेरे को <clears throat> कि आ, बड़े भाई की और बेटे की लड़ाई चल रही है और आपने जाके चाचा बन के उनको बीच में टोकना है, बेटे को समझाना, तो कैसे समझाओगे? तो वो डायलॉग था। तो मैंने जाके बेटा बबलू यह अच्छी बात नहीं है तेरी, अरे तू क्या करने लग रहा है अपना बाप के सामने बोलने लग रहा है, इतना शर्म नहीं आती? तो फिर मैंने बेटे के भी डायलॉग बोले थे, ओ काका बोलो मारे बीच में बोलने की जरूरत ना है, ठीक है, हमारे घर का मामला है यो, मारे बीच में बोलने की कोई जरूरत ना है। तो इस टाइप का डायलॉग था। तो गुरुजी ने ये चीज़ें देख के तो इम्प्रेस हो गए थे वो। उसके बाद तो मैंने पीछे मुड़ के देखा ही नहीं।
जी। तो दर्शक जानना चाहो भाई आपकी पढ़ाई लिखाई के बारे में।
पढ़ाई आप एक तो मैं कुरुक्षेत्र यहाँ बैठा हूँ, मैं कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में मैंने एम ए फर्स्ट ईयर में मतलब मैंने एग्ज़ाम दिए थे, लेकिन उसके बाद मैं छोड़ दिया था मैंने, और पॉलिटिकल साइंस से था। बी ए मैंने गौड़ कॉलेज रोहतक से कर रखी है, एम डी यू से, तो बी ए मैंने कर रखी है, बाकी एम ए मैंने बीच में छोड़ दिया था कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से।
तो भाई आपने पढ़ाई तो करी पॉलिटिकल तय और आ गया म्यूजिक लाइन में, इसका के कुकर मिलन होया?
देखो नॉलेज नहीं होती थी कि भाई क्या लेना है क्या नहीं।
हाँ।
तो उस टाइम पे तो ये था कि देखो मैं सच्चाई बताता हूँ, पढ़ने में इंटरेस्ट इतना नहीं था, बस वो एक डिग्री का मामला था भाई यार पढ़ ले तो पढ़ ले, तो ये नॉलेज नहीं थी कि म्यूज़िक लेना ये लेना, कोई गाइड करने वाला नहीं था। हाँ ये था भाई बीए करनी है, क्यों घर में पूरे कुनबे में कोई प्लस टू कर रखी थी शायद, प्लस टू भी नहीं पास हुई थी पूरे मेरे सत्रह भाई बहन हम सारे दादा चाचा के, तो उनमें किसी ने नहीं कर रखी थी।
हाँ। हाँ।
तो बोलते थे आस पड़ोस वाले यार थारा किसी ने प्लस टू भी नहीं कर रखी, तो वो दिमाग में था कहीं ना कहीं, इसलिए मैंने प्लस टू की थी।
जी।
तो भाई आपने जैसे डायरेक्शन भी करो, डायरेक्टिंग करो, तो उसके अलावा सिंगिंग की कब आप दर्शक आपका गाना खुद की आवाज़ में गाना सुन पाओगे?
बिल्कुल बिल्कुल, मेरा भी बहुत ही जल्दी शायद सत्रह और पंद्रह तारीख के बीच, बीस के बीच में सॉन्ग आएगा मेरा, तेरा बाप आया, वो मैंने ही गाया है और काफ़ी अच्छा सॉन्ग है। मतलब अंजलि राज है, अच्छी सिंगर है, उन्होंने गाया है और मैं मेरे साथ एन एस माही मेरी को आर्टिस्ट है। तो अभी बहुत ही जल्दी आप लोगों के बीच में होगा और टीजर भी बहुत जल्दी रिलीज़ होने वाला है। तेरा बाप सॉन्ग मेरा आने वाला है, मैंने गाया खुद।
तो भाई कॉलेज टाइम की इसी बात जो आज भी याद आती हो, चाहे दोस्त हो चाहे अपना जो कॉलेज में कोई प्यार हो आपका, उसका बारे में थोड़ा बताना चाहो।
हाँ बिल्कुल, ये बात मैं बताना चाहूँगा। ये आप जो मॉडलिंग की बातें कर रहे हो, एक्चुअली क्या था कि जिम वगैरह मारते थे तो एक्सरसाइज करते थे, लेकिन घर का बैकग्राउंड इतना ज़्यादा नहीं था।
हाँ।
तो मैं तकरीबन क्या करता था, मेरी माँ की जो चुनिया वुनिया होती थी ना, उस टाइम पे बड़ी बड़ी चुनिया होती थी, तो उनकी शर्ट सिलवा लेता था।
हाँ हाँ। हाँ।
और तो कॉलेज में जाते थे तो भाई शरीर अच्छा था, थोड़ा सा दिखते अच्छे थे। तो फिर एक मेरा दोस्त था सोनू, हम दोनों कॉलेज में एक जैसी ड्रेस डाल के जाते थे, क्योंकि लगभग काली ब्लैक पैंट मेरी फेवरेट रही है हमेशा।
आज भी ब्लैक ही है।
हाँ तो आज भी ब्लैक ही है।
<laughs>
तो ब्लैक पैंट और ऊपर हम ना आप एक जैसी शर्ट डाल लेते थे, तो हम दोनों डाल के जाते थे तो पूरा कॉलेज लखाता था हमारी तरफ, मतलब पूरी पूरा कॉलेज देखता था।
हाँ।
और फिर कोई फंक्शन होता तो हम करते, तो मतलब ये लगा लो एक तरफ से हम जब भी से मैं ज़िंदगी जी रहा हूँ, आज से लेकर कभी से लगा लो, हीरो तो मैं हमेशा रहा हूँ।
जी।
जी।
तो आपको इस लाइन में आने कितना स्ट्रगल, कितनी मेहनत करनी पड़ी थी?
स्ट्रगल तो आप पूछो मत, वो मेहनत की है भाई, शायद आप सोच भी नहीं सकते। आज मैं जो भी यहाँ पे बैठा हूँ दर्शकों को प्यार और इनकी वजह से हूँ। मैंने बहुत मेहनत की है। मैं बसों पे लद लद के, उनकी छतों पे सो सो के, बस पे लदते थे तो उस पर ग्रीस लगा देते थे पहले रोडवेज में, भाई कोई गिरे ना या मतलब पीछे ना चढ़े, तो ग्रीस लगा होता था, मतलब हम उस पर वो हो जाते थे।
हाँ हाँ।
तो गांव में ब्रेकर वगैरह होते थे, वहाँ पे फिसल भी जाते थे कई बार। तो बहुत मेहनत की है दिन रात, मतलब स्टूडियो में चले जाते थे शाम को स्टूडियो पे, भाई ये कह देते थे भाई ठीक है अपने अपने घर चलो। तो वो चीज़ें भी फेस की है मैंने।
जी।
हाँ।
तो भाई मंजीत भाई आपका कौन सा ऐसा सॉन्ग आ रहा है जिसका आपकी खुद की फेस वैल्यू बन गई कि भाई manjeet panchal भी एक हरियाणा में आर्टिस्ट है?
<clears throat> एक आपने गाना सुना होगा हायर है डॉक्टर ने, तो उससे पहले मैं टी सीरीज़ में लगभग मेरे सत्तर प्रोजेक्ट होंगे।
हाँ हाँ।
तो उससे पहले और भी सारे प्रोजेक्ट थे मेरे देसी, जैसे मैंने बताया था फिल्म थी मेरी लगाम, लेकिन लोगों को जब वो हिट होता ना तभी पता चलता है कि मार्केट में ये manjeet panchal भी है।
हाँ।
तो लगभग छः पाँच छः सात साल बाद मेरा दो हज़ार सात में मेरा हायर डॉक्टर ने गाना हिट हुआ था। उससे पहले तो और भी थे, बागड़ो फैशन में था, कई गाने आए मेरे, वो अच्छे थे, रिस्पॉन्स अच्छा था उनका। भाई आनंद पांचाल की एल्बम थी एक दो, मोटी मुर्गी थी और भी थे, लेकिन उनसे कोई रिस्पॉन्स इतना ज़्यादा नहीं था। लेकिन मेरा हायर डॉक्टर ने दो हज़ार सात में आया नवंबर में, वो सुपर डुपर हिट हुआ है। उसके बाद तो मतलब पता चल गया था भाई हाँ कोई है manjeet panchal.
जी।
तो कौन सी कंपनी ने आपको सबसे ज़्यादा सपोर्ट कराया है इस सिंगिंग लाइन में आने खातिर, एक्टिंग लाइन?
देखो कंपनियां सभी अच्छी हैं और कंपनियां देखो सबको सपोर्ट करती हैं। लोग बोलते हैं यार हमें हमारा सॉन्ग नहीं करवाती कंपनी। देखो ये अपना एक शौक़ होता है, अपना प्रोफेशन होता है। इसमें कंपनी तो का क्या होता है कि कंपनी तो सभी को सपोर्ट करती है, ऐसा नहीं भाई आजकल ये बोल देते कंपनी सपोर्ट नहीं करती। मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा, ये अपना शौक़ होता है, जो आजकल एल्बम बना रहे हैं तो वो शौक़ होता है, तो कंपनी शौक़ पे पैसे क्यों लगाएगी? देखो मार्केट में जो चल रहा है कंपनी उसको बुलाती है।
हाँ।
मुझे एक भी आर्टिस्ट ऐसा बुला दो जो मार्केट में चल रहा है और उसको कंपनी वाले नहीं बुलाते हो। जो भी स्टार है उसको कंपनी वाले बुलाते हैं और पैसे भी देते हैं।
जी।
अब आप एक बात बताइए, नया लड़का है वो एल्बम करके लेके जाएगा कंपनी वालों को और वो उनको सॉन्ग देगा और बोलेगा हमें पैसे दो, तो ऐसे थोड़ी होता है। कोई भी चीज़ आप अगर आपका सेब खाने का दिल है तो आप पैसे दोगे उसको भाई, हाँ सेब मिलेगा, और वो बोलेगा यार पचास रुपये भी दे दो और अंगूर ले लो आप।
तभी से मिलेगा।
क्यों भाई आप पैसे लगा रहे हो तो आप सेब ही खाओगे ना, तो अंगूर तो नहीं खाओगे ना।
हाँ। जी।
तो ये यही रीज़न है, कंपनियां सब सपोर्ट करती हैं। फिलहाल मैं कला निकेतन एंटरटेनमेंट पे काम कर रहा हूँ तकरीबन तीन चार साल हो गए। मेरी ट्यूनिंग अच्छी होती है, जहाँ पे भी मैं काम करता हूँ मेरी ट्यूनिंग अच्छी होती है। मैं किसी के साथ मतलब पक्षपात या धोखाधड़ी वाली चीज़ नहीं है, जहाँ पे मैं काम करता हूँ तो लंबा ही करता हूँ।
तो मंजीत भाई जो आपका पहला सॉन्ग आया था नहीं, उसमें अपना काम करने के बाद जो अपनी फीलिंग होनी अजीब सी हो गई, अपनी फेस वैल्यू बन गई, तो उस टाइम आपकी फीलिंग कैसी थी?
देखो फेस वैल्यू तो देखो मज़ा तो आता ही है। एक टाइम था कि घर वाले मना करते थे, घर में भाई दादा भी था, ताऊ भी थे, चाचा था, सब थे।
हाँ।
भाई तो मेरी एक्टिंग वैक्टिंग करवाते रहते थे छोटी मोटी, जिस तरह मैं मेरे ताऊ की एक्टिंग बहुत ज़्यादा करता था तो उनकी स्टाइल में वो करता था।
हम्म।
और तो और थे जिस तरह भाई घर वाले, जब मैं स्टार्टिंग में करने लगा था, लड़की वड़कियों को उस टाइम पे वो नहीं करते थे भाई, ज़्यादा लड़कियों के साथ डांस करने लग रहा है तो घर वाले को सिखा देते थे आस, आस पड़ोस वाले, यो तो भाई छोरी अकेले नाचन लग गया।
हाँ।
एक आधी और लोग आई आ गया, मेरी माँ थी कह देती भाई यो तो बेबे छोरी अकेला नाचन लग गया, देखियो कहते ये हो जाए। तो वो चीज़ें बहुत सारी फेस की है मैंने। और पहला गाने की वो बताता हूँ, जो लोग मुझे मना करते थे तो वो मुझे रिश्तेदारी में ये बोलते थे भाई तेरा मामा आ रहा है और वो ब्याह में जाना पड़ेगा तो ना फ़ोटो खिंचवाने पड़ेंगे खिंचवाने पड़ेंगे।
हाँ।
तो वो चीज़ें बहुत फेस की है मैंने।
जी। तो भाई आपकी शरीर से लग रहा है कि आपकी बॉडी फिटनेस बहुत मेंटेन रखते हो, तो साथ में डायरेक्शन करने के बाद, शूटिंग करने के बाद कैसे मैनेज करो टाइम को?
देखिए मैं सभी को एक बात बोलना चाहूँगा, हर किसी की लाइफ बिजी है, हर किसी की लाइफ बिजी है, कोई ऐसा बंदा नहीं होगा।
हाँ।
ये नहीं कि मैं डायरेक्शन हूँ या एज हीरो मैं काम कर रहा हूँ, कोई भी हो, मैं सभी लोगों को एक ही बात कहना चाहूँगा, जिन मतलब हमारे पास चौबीस घंटे हैं, अगर आप चौबीस घंटे में से अपने लिए एक घंटा नहीं निकाल सकते हो तो आप कुछ नहीं हो।
हाँ। जी।
मैं हमेशा अपनी सेहत के लिए भाई, चाहे मुझे चाहे थोड़ा समय लगे, अभी देखिए मैं चार बजे चला था, उससे पहले मैं साढ़े तीन बजे उठा हूँ, थोड़ा बहुत मैंने एक्सरसाइज किया, जो भी मैंने अपनी डाइट वाइट लेनी थी वो खा ली। अभी सुबह सुबह भी जो भी डाइट लूँगा वो लूँगा, क्योंकि एक्सरसाइज आप करो, क्योंकि इतनी मतलब लंबी उम्र है ये जो भी है, अभी होने को तो भाई थोड़ा सा भी समय है कि अब बंदे का पता नहीं चलता अभी कब एक्सपायर हो जाए क्या हो जाए, लेकिन जब तक जिंदा हो तो स्वस्थ और अच्छी तरीके से जीना चाहिए।
हाँ।
मैं तो ये कहूँगा कि चौबीस घंटे में से अपने लिए एक घंटा निकालना चाहिए, चाहे कोई भी हो।
जी।
मनजीत भाई हमने कुछ सुनने में आया था कुछ साल पहले आप उदित नारायण द्वारा भी आपको अवार्ड देकर सम्मानित कराया गया था मुंबई में, तो कौन सा अवार्ड था, कैसे आपको सम्मानित करा उसके बारे में डिटेल में?
जी जी। वो वहाँ से बॉम्बे से फ़ोन आया था कि भी हरियाणा में दो चार आर्टिस्ट हैं जिनके हमारे नाम, मेरा नाम लिया था और एक दो आर्टिस्ट और थे कि यहाँ पे हम अवार्ड फंक्शन करवाना चाह रहे हैं, तो सर हरियाणा से आपको हम नॉमिनेट कर रहे हैं, तो अगर आप आना चाहोगे। मैं बिल्कुल आऊँगा। तो उत्तर कुमार जी का भी नाम था उसमें, पंजाब से भी थे, तो उसमें बुला था मुझे। तो उदित नारायण जी वहाँ पे चीफ गेस्ट आए हुए थे, तो उनके द्वारा मुझे एज ए बेस्ट मॉडल का अवार्ड मिला था। उसमें सिंगिंग लिख दिया गया था शायद न्यूज़पेपर वगैरह में जो इधर छपी थी, तो मुझे बेस्ट मॉडल का अवार्ड मिला था उधर।
जी। तो भाई आपकी बात चले शादी की, तो शादी अरेंज थी या लव थी?
भाई मेरी लव मैरिज है और बस वही वाली बात है कि रेंज वेरेंज तो अपनी इस लाइन में होती नहीं, लव मैरिज ही होती है, तो लव मैरिज है मेरी।
जी। ठीक है भाई। तो भाई आप कोई अपनी ज़िंदगी का कोई ऐसा किस्सा बताओ जिस हमारे दर्शक मोटिवेट हो जाए, जो आपके साथ घटे और जो आपको मोटिवेशन दिया अपना कि हाँ मैं पीछे मुड़ कर देखना।
देखो सबसे बड़ी मोटिवेशन तो यही बोलूँगा मैं कि ज़िंदगी में कभी हार मत मानो। मैंने बहुत सारा स्ट्रगल किया है। मुझे सात साल बाद, चार साल बाद ये लगा लो मुझे दो सौ रुपये मिले थे, वो भी कुरुक्षेत्र की धरती पे जहाँ हम बैठे हैं। मुझे आज भी याद है रेलवे स्टेशन के पास में एक वो था गेस्ट हाउस है, वहाँ मैं शूटिंग के लिए आया था और तो उस टाइम मुझे दो सौ रुपये दिए गए थे।
जी।
तो वो दो सौ रुपये मैंने देखे थे, तो उस टाइम मुझे ऐसा लगा था कि चलो आज दो सौ रुपये की तो औकात होगी।
हाँ।
तो उससे पहले क्या करते थे भाई, शूटिंग पे खाना भी नहीं मिलता था भाई। शूटिंग पे पाँच पाँच सात सात गाने करते थे शाम को, फिर वो प्रोड्यूसर जो भी मतलब पैसे लगा रहे थे बोले बहुत अच्छा काम किया बेटा, कल फिर आ जाना।
हाँ।
तो अगले दिन फिर छः गाने करने होते थे, तो किराए के लिए भी नहीं पूछते थे, हाँ भाई किराया विराया बेटा तू इतनी दूर से आया। तो बसों में मैंने बताया था अभी आपको, बसों में पीछे लद के घर तक पहुंचना होता था। और सबसे बड़ा मैं एक चीज़ बताऊंगा, मेरे को स्टार या हीरो जो भी आप बोल रहे हो बनाने में मेरे गांव का बहुत सहयोग है, क्योंकि एक तो मेरा गांव ऑन रोड है, जीटी रोड पे है, और वहाँ पे ब्रेकर बहुत होते थे।
हाँ।
मेरा गांव ब्रेकर के उसमें मामले में बहुत फेमस है। तो रात को मैं कहीं पे भी शूटिंग पे होता था, मैं अपने घर पे ज़रूर पहुँच जाता था। कई बार खाना वाना भी नहीं मिलता था, शाम को शूटिंग करके ये बोलते थे ठीक है भाई ओके बेटा निकलो, खाना भी नहीं खिलाते थे। तो दुखी सुखी हो गए एक एक दो दो बजे गाँव में पहुँचते रात को, वो भी इसलिए पहुँच जाते थे भाई मेरा ऑन रोड था। अगर बंदा बाहर किसी आउट उसमें रहता तो बंदा पहुँच भी नहीं सकता। वहाँ रोटी खाते थे, फिर सुबह फिर वही अभी टाइम टेबल देख लो, मेरा हमेशा से रिकॉर्ड है कि शूटिंग में मेरे को जल्दी पहुँचता हूँ मैं, फिर वो छः बजे वहाँ से फिर निकलना होता था बसों में लद के। तो बहुत स्ट्रगल किया। तो मैं यही कहूँगा हिम्मत मत हारो आप, चाहे सॉन्ग आपके फ्लॉप होते रहो चाहे कुछ भी होते रहो, मतलब हिम्मत नहीं हारनी चाहिए।
तो भाई सबसे अपना खुद का फेवरेट सिंगर कितने मानो?
भाई मेरा फेवरेट सिंगर वैसे तो मतलब वही वाली बात है, सिंगर तो बहुत सारे। आप हरियाणा में पूछ रहे हो बॉलीवुड में पूछ रहे हो?
हरियाणा में।
हरियाणा में, हरियाणा में मैं यूसुफ खान को अच्छा सिंगर मानता हूँ, जो इंडस्ट्री में बहुत ज़बरदस्त गाता है।
हाँ जी।
और मैंने उस जिसका गाना हीर जाने वाले गाना किया था, देखो किस्मत का खेल है, उसके गाने उस टाइम पे बेचारे के चले नहीं, लेकिन अभी उसके अच्छे गाने चल रहे हैं, घुंघरू है और है। मैं यूसुफ खान को अच्छा सिंगर मानता हूँ।
जी। और फीमेल में?
आ, फीमेल में अच्छा गाती है मीनाक्षी, जो आज तक भी चलो ठीक है अभी वो लाइन से थोड़ा सा आउट है, बाकी मीनाक्षी पांचाल बहुत ज़बरदस्त सॉन्ग गाती है, बस उसके सॉन्ग मुझे काफ़ी अच्छे लगते थे।
हाँ जी।
हम्म।
तो हाल फिलहाल में कौन से नए प्रोजेक्ट अपने आने वाले हैं?
अभी प्रोजेक्ट आएगा एक तो इंस्टा इंस्टाली छोरी, तेरा बाप आया, और दो चार सॉन्ग और हैं, उनके टाइटल अभी फाइनल नहीं हुए हैं। बस बहुत ही जल्दी अच्छे अच्छे सॉन्ग आपको देखने मिलेंगे। और इंस्टाली छोरी बहुत ही बड़ा सॉन्ग है मेरा, और तेरा बाप आया, दोनों ही सॉन्ग बहुत बड़े लेवल पे शूट हुए हैं और बहुत ही जल्दी आप लोगों के बीच में होंगे। सत्रह तारीख या बीस तारीख के बीच में अपना सॉन्ग तेरा बाप आएगा, ये भी जो आ रही है सत्रह तारीख, और इंस्टाग्राम उसके बाद आएगा।
तो भाई जितने दर्शक अपना देखने लग रहे हैं आपके फैन फॉलोइंग उनसे क्या कहना चाहोगे?
भाई यही कहूँगा, आप जिस भी फील्ड में आप काम कर रहे हो उसी में मेहनत करो और उसी में दिल लगाओ। आप ये मत सोचो कि यार मैं ये काम कर लूँ, इसको छोड़ के मैं हीरो बन जाऊँ, मैं यार ये काम छोड़ के इसमें मज़ा है। देखो दूसरी चीज़ को आप देखोगे ना उसमें आपको दिखे दिखेगा, लेकिन आपका जो दिल करता है ना आप वो कीजिए, उसी में आप सक्सेस में होगे। और ये मेरा वादा है, आप मेहनत करो, अपनी फील्ड में करो बस।
और हमारे दर्शकों क्या कहना चाहो चैनल के माध्यम से?
भाई चैनल के माध्यम से Star Media Haryana के सभी दर्शकों को ये की बात कहूँगा, भाई भाई अच्छी मेहनत कर रहा है और इन भाइयों को सपोर्ट किया करो, क्योंकि ये जगह जगह जाके इंटरव्यू लेते हैं हम जैसे भाइयों का, और हरियाणवी इंडस्ट्री को उठाने में इनका बहुत बड़ा सहयोग है। तो भाइयों को यही कहूँगा, अगर भाई को अब तक चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, जो वीडियो देख रहे हो तो चैनल ये जो रेड कलर का बटन है नीचे, इसको दबाओ और चैनल को सब्सक्राइब करो।
तो बहुत बहुत धन्यवाद मनजीत भाई कीमती टाइम देने खातिर।
भाई राम राम। टाइम तो देखो आपकी दी हुई चीज़ है तो आपके लिए ये टाइम, आप लोगों की वजह से हम हैं, तो इसीलिए आप लोग इंटरव्यू ले रहे हो तो यही बहुत बड़ी बात है। और thank you so much, Ram Ram.
तो दोस्तों ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, आगे भी आप ऐसे ही एक्टर मॉडल सिंगरों का इंटरव्यू लेकर रूबरू होते रहेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Star Media Haryana. तब तक के लिए जय हिंद, जय हरियाणा। <laughs>